Assalamualaikum Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इंपॉर्टेंट जो अपडेट आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों की एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को भी इसे लाइक कर दें। जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए भी बढ़ते हैं अपडेट की तरफ, पूरी क्या अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो पहली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में दो इंडियन लोगों को मौत की सज़ा दी गई, यानी कि उनका सर जो है वो कलम कर दिया गया। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि ये दोनों लोग इंडिया के शहर पंजाब के रहने वाले हैं और इन दोनों ने एक बंदे की हत्या कर दी थी। पैसे की बंटवारे के चलते तीनों में झगड़ा हुआ और दो लोगों ने मिलकर एक बंदे की हत्या कर दी और उसका जो शरीर है वो ले जाकर रेगिस्तान में फेंक दिया। जब शरीर मिला और पूछताछ की गई तो इन लोगों ने कबूल किया कि हत्या इन दोनों ने ही की थी। तो बाद में इनको भी आखिरकार मौत की सज़ा जो है वो दे दी गई है। ऐसा कि आपको देखिए कि सऊदी अरब में अगर आप किसी की जान लेते हैं तो जान के बदले जान ही होती है, यानी कि अगर आपने किसी को मारा है तो आपको भी मौत की सज़ा जो है वो सऊदी सरकार की तरफ से दी जाती है। तो इन दोनों बंदों को भी मौत की सज़ा जो है वो दे दी गई है। इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में पिछले एक हफ्ते के दौरान चौदह हज़ार छः सौ इकतीस इलीगल लोगों को सऊदी अरब के अलग अलग इलाकों से गिरफ्तार किया गया है। जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया उसमें से आठ हज़ार सात सौ छप्पन ऐसे हैं जो इकामा कानून के खिलाफ फर्जी कर रहे थे, जबकि चार हज़ार सात ऐसे हैं जो लेबर सॉरी सरहद के खिलाफ फर्जी कर रहे थे और एक हज़ार आठ सौ अड़सठ ऐसे हैं जो लेबर लॉ के खिलाफ फर्जी कर रहे थे। जबकि यहाँ बताया यह गया पिछले एक हफ्ते के दौरान तेरह हज़ार सात सौ ग्यारह लोगों को सऊदी अरबिया से डिपोर्ट भी किया गया है। याद रहे कि जिन लोगों को गिरफ्तार किया जाता है उनको कुछ वक्त के लिए जेल में रखा जाता है, उसके बाद उनका जो सफरी दस्तावेज है वो तैयार करने के बाद उनको सऊदी अरबिया से डिपोर्ट कर दिया जाता है। इसके साथ ही अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में एक और नया कानून जो है वो लागू किया जा रहा है। जो लोग सऊदी अरबिया से सफ़र करेंगे उन तमाम लोगों के लिए, ख़ास तौर से जो लोग सऊदी अरब से रियाल लेकर सफ़र करेंगे या कोई कीमती सामान लेकर सफ़र करेंगे उन तमाम लोगों के लिए यहाँ पर अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि अगर कोई बंदा साठ हज़ार रियाल या उससे ज़्यादा या साठ हज़ार रियाल तक या उससे ज़्यादा का कोई कीमती सामान लेकर सफ़र कर रहा है, चाहे वो सोने का सिक्का हो गया या पत्थर कोई हो गया जो कि कीमती पत्थर वगैरह होते हैं, या फिर और भी कोई कीमती सामान उसके पास है जो कि उसकी कीमत साठ हज़ार रियाल है या साठ हज़ार रियाल से ज़्यादा है, या फिर कैश पेमेंट उसके पास साठ हज़ार रियाल या साठ हज़ार रियाल से ज़्यादा है और इसके बारे में वो एयरपोर्ट पर मौजूद कस्टम डिपार्टमेंट को जानकारी नहीं देता है और वो पकड़ा जाता है एयरपोर्ट पर, तो ऐसी सूरत में पहली मर्तबा पचास सॉरी पच्चीस परसेंट उसके ऊपर जुर्माना किया जाएगा, जबकि दूसरी मर्तबा अगर वही बंदा पकड़ा जाएगा तो फिर पचास परसेंट का जुर्माना जो है वो किया जाएगा। ये एक नया कानून जो है वो सऊदी अरबिया के अंदर लागू किया जा रहा है। जो लोग सऊदी अरबिया से सफ़र करेंगे, अगर पैसे लेकर सफ़र कर रहे हैं या फिर सोने के जेवरात वगैरह लेकर सफ़र करें जिसकी कीमत साठ हज़ार रियाल तक या साठ हज़ार रियाल से ज़्यादा है, तो उसकी जानकारी आपको कस्टम डिपार्टमेंट को देनी होगी। अगर आप नहीं देते हैं तो फिर पकड़े गए तो फिर आपको जुर्माना जो है वो भरना पड़ेगा। इसके साथ ही दोस्तों अब बात कर लेते हैं जो लोग सऊदी अरबिया से पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं इंडिया, नेपाल, तो आज की तारीख में क्या रेट चल रहा है उस हवाले से आपको अपडेट करने वाले हैं। तो अगर हम बात करें इंडिया का, इंडिया का आज की तारीख में इंजात दे रहा है बीस पॉइंट अट्ठासी, एन सी बी क्विक दे रहा है बीस पॉइंट पैंसठ, तहवील अराजी दे रहा है बीस पॉइंट अस्सी, मनीग्राम दे रहा है बीस पॉइंट इक्यासी, टेली मनी दे रहा है बीस पॉइंट चौरानबे, फौरी दे रहा है बीस पॉइंट बानबे, बिनी अल्लाह दे रहा है बीस पॉइंट इकहत्तर, रियाद बैंक दे रहा है बीस पॉइंट तिरासी, एस टी सी पे कैश दे रहा है बीस पॉइंट सत्तर, वेस्टर्न यूनियन इरसाल कैश दे रहा है बीस पॉइंट इक्यासी, यू आर पे दे रहा है बीस पॉइंट इक्यासी। और आपको बता दें कि जो फ्रेंडी पे है वो भी तकरीबन इक्कीस के आसपास देता है, तो आप फ्रेंडी पे से कोशिश करें कि पैसे ट्रांसफ़र करें। फ्रेंडी पे से रेट अच्छा जाता है और पैसे भी जल्दी पहुंच जाते हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें नेपाल का, तो नेपाल का इंजात दे रहा है इकतीस पॉइंट पैंतालीस, फौरी दे रहा है तैंतीस पॉइंट पचास, तहवील राजी दे रहा है तैंतीस पॉइंट पचास, मनीग्राम दे रहा है तैंतीस पॉइंट चौंसठ, फौरी दे रहा है तैंतीस पॉइंट उनसठ, एस टी सी पे दे रहा है तैंतीस पॉइंट बावन, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है तैंतीस पॉइंट छाछठ, यू आर पे दे रहा है तैंतीस पॉइंट सड़सठ। दोस्तों ये थी आज की सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट अपडेट, इम्पोर्टेंट खबर जो आप लोगों के साथ शेयर कर दी गई। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पर दोस्तों नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सऊदी अरब के हवाले से जो भी ताज़ा तरीन अपडेट, ताज़ा तरीन जानकारी होगी वो देखने को मिलती रहेगी। वीडियो देखने का दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। खुदा।